हेलो, OP CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 27 नवंबर 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने महिला यात्रियों की बचाव और सुरक्षा के लिए अभयम परियोजना शुरू की है? तो हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार ने महिला यात्रियों की बचाव और सुरक्षा के लिए अभयम परियोजना शुरू की है। परिवहन में महिला यात्रियों के लिए निर्भया योजना के तहत इस योजना को मंजूरी दी गई है। बात की जाए आंध्र प्रदेश राज्य की, तो आंध्र प्रदेश राज्य की तीन राजधानियां हैं, कुरनूल, विशाखापट्टनम तथा अमरावती। वर्तमान में वाई एस जगनमोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। गुजरात के बाद सबसे लंबा समुद्र तट आंध्र प्रदेश का ही है, जिसकी लंबाई 972 किलोमीटर है। गुजरात में समुद्र तट की लंबाई 1600 किलोमीटर है। बात की जाए आंध्र प्रदेश के गठन की, तो इसका गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था तथा वर्ष 2014 में इससे तेलंगाना राज्य को अलग कर दिया गया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, किस राज्य ने कर्मई धर्म काम ही पूजा है नाम से एक योजना की शुरुआत की है, जिसके तहत 2 लाख युवाओं को एक एक मोटर बाइक प्रदान की जाएगी? तो हाल ही में पश्चिम बंगाल सरकार ने 2 लाख युवाओं को एक एक मोटर बाइक प्रदान करने के लिए कर्मई धर्म यानी काम ही पूजा है नाम से एक योजना शुरू की है। यह मोटर बाइक विशेष योजना के तहत एक ऋण के तहत उपलब्ध कराई जाएगी। इस बाइक के पीछे सामान बेचने के लिए एक बक्सा लगा रहेगा। यह योजना 26 नवंबर 2020 को शुरू की गई है। बात की जाए पश्चिम बंगाल राज्य की, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता तथा पश्चिम बंगाल में कुल 23 जिले हैं। वर्तमान में ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, किस राज्य के हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महादेवप्पा मेलारा रेलवे स्टेशन रख दिया गया है? तो हाल ही में कर्नाटक राज्य के हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महादेवप्पा मेलारा रेलवे स्टेशन कर दिया गया है।
बात की जाए महादेवप्पा मेलारा की, तो ये कर्नाटक के स्वतंत्रता सेनानी थे तथा इन्होंने मात्र 18 वर्ष की आयु में महात्मा गांधी के दांडी मार्च में भाग लिया था। इसके अलावा कर्नाटक राज्य में चौहत्तर से अधिक स्वतंत्रता सेनानियों के आंदोलन का नेतृत्व महादेवप्पा मेलारा ने किया था। हाल ही में कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन का नाम भी सिद्धारूढ़ा स्वामीजी रेलवे स्टेशन कर दिया गया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य की अग्नि और बचाव सेवाओं तक पहुंचने के लिए आम जनता के लिए थी नाम का एक ऐप लॉन्च किया है? तो हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने अग्नि सेवाओं के अतिरिक्त बाढ़, गहरे कुएं में दुर्घटना, वन्यजीव बचाव तथा गैस लीक आदि घटनाओं के समय लोगों का पहुंच बनाने के लिए थी नाम की एक ऐप लॉन्च की है। इस ऐप के तहत मात्र 10 सेकंड में रिस्पॉन्स दिया जाएगा। बात की जाए तमिलनाडु राज्य की, तो तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री हैं के पलानीसामी, जबकि राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। चलिए देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल ने हाल ही में अयोध्या हवाई अड्डे के नामकरण को किस नाम से बदलने पर मंजूरी दी है? तो हाल ही में यूपी मंत्रिमंडल ने अयोध्या हवाई अड्डे का नाम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा करने को मंजूरी दी है। यह मंजूरी 24 नवंबर 2020 को दी गई है। अब इस हवाई अड्डे का विस्तार 600 एकड़ की भूमि में किया जाएगा। इस हवाई अड्डे पर 777 बोइंग तथा डबल डेकर विमान लैंड कर सकेंगे। बात की जाए उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, जबकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश की लेखपाल आनंदीबेन पटेल हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने विदेश मंत्रालय के साथ समन्वय करके कौन से ऐप का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण लॉन्च किया है? तो हाल ही में केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने उमंग ऐप का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण लॉन्च किया है। उमंग ऐप का पूर्ण रूप है unified mobile application for new age governance. इस ऐप के तहत सभी प्रकार की ई गवर्नेंस सुविधाओं का लाभ उठाया जा सकता है। अब इन सुविधाओं का लाभ उमंग ऐप के जरिए USA, Britain, Canada, Australia, UAE, Netherland तथा सिंगापुर में रह रहे भारतीय भी उठा सकेंगे।
इस ऐप के तहत EPF, PAN, Aadhaar, DigiLocker, gas booking, electronic bill तथा सभी प्रकार की ई गवर्नेंस सुविधाओं का लाभ एक ही जगह उठाया जा सकता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, भारत के पहले हैवीवेट टारपीडो का नाम बताएं जिसे डीआरडीओ द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है तथा इसे भारतीय नौसेना की बीडीएल विशाखापट्टनम इकाई द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया है। तो हाल ही में डीआरडीओ द्वारा वरुणास्त्र नाम के एक टारपीडो का परीक्षण किया गया। यह भारत का सबसे हैवीवेट टारपीडो है। इसे एनएसटीएल ने डिजाइन किया है। एनएसटीएल का मतलब होता है नेवी साइंस टेक्निकल लैब, जबकि इसका विकास बीडीएल यानी भारत डायनामिक्स लिमिटेड द्वारा किया गया है। इस टारपीडो की खासियत यह है कि इसे जहाज से भी लॉन्च किया जा सकता है तथा यह उथले और गहरे दोनों पानी में हमला करने में सक्षम है। इस टारपीडो की गति चौहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इस टारपीडो का वजन एक टन है तथा यह अपने साथ 250 किलोग्राम वॉरहेड ले जाने में सक्षम है। चलिए देखते हैं हमारा आज का आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, हाल ही में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में डीआरडीओ द्वारा परीक्षण किए गए ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के भूमि भूमि हमले संस्करण की रेंज क्या है? तो हाल ही में डीआरडीओ ने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के भूमि हमले संस्करण का परीक्षण अंडमान निकोबार द्वीप समूह से किया है। अब ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के भूमि हमले संस्करण की रेंज 400 किलोमीटर कर दी गई है। पहले यह रेंज 290 किलोमीटर थी। यह परीक्षण 24 नवंबर को अंडमान निकोबार से किया गया है। साथ ही ब्रह्मोस की गति अब 2.8 मैक कर दी गई है। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, दुनिया भर में महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 25 नवंबर को महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। इस बार यह दिवस 25 नवंबर से शुरू होकर 10 दिसंबर तक 16 दिन तक चलेगा। इस वर्ष महिला के खिलाफ हिंसा उन्मूलन की जो थीम थी वह रखी गई है orange the world fund response prevent and collect. हाल ही में हुए एक सर्वे के अनुसार भारत में महिलाओं की स्थिति विश्व में सबसे ज़्यादा बुरी मानी जाती है। भारत को महिलाओं के क्षेत्र में काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
चलिए देखते हैं हमारा आज का दसवां प्रश्न। दसवां प्रश्न है, कर्नाटक के वर्तमान राज्यपाल कौन हैं? तो पर कर्नाटक के वर्तमान राज्यपाल वजुभाई बाला हैं। बात की जाए कर्नाटक के मुख्यमंत्री की तो येदियुरप्पा वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है तथा कर्नाटक दक्षिण भारत का सबसे बड़ा राज्य है तथा भारत का सातवां सबसे बड़ा राज्य है। चलिए देखते हैं हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे। 27 नवंबर 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे है, आंध्र प्रदेश में बोले जाने वाली प्रमुख भाषाएं कौन-कौन सी हैं? पहला है इंग्लिश और तेलुगु, दूसरा है तेलुगु और उर्दू, तीसरा है तेलुगु एंड कन्नड़ा तथा तीसरा है आल सॉरी चौथा है all of these above language, यानी ये सभी भाषाएं। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है आपका, हाल ही में कर्नाटक के हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम महादेवप्पा मेलारा रेलवे स्टेशन किया गया है। इसके पहले कर्नाटक के हुबली का नाम क्या कर दिया गया था? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं। 26 नवंबर 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे था, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत से उत्पन्न नहीं होती है? तो ब्रह्मपुत्र भारत से उत्पन्न नहीं होती है। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन था, Nashiruddin_shah की पहली फिल्म का नाम क्या था? तो अभिनेता नाशिरुद्दीन शाह की पहली फिल्म थी हम पाँच। दोनों प्रश्नों के सही जवाब देने वालों में शामिल हैं दिलीप, मयंक मौर्य, अंकिता पटेरिया, सोनाली मौर्य तथा मोहित साहू। सभी को बहुत बहुत बधाई।